गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, अभी शाम के 5 बज चुके हैं और हम अभी आपके साथ जुड़ चुके हैं रुक्मिनी पब्लिकेशन का the platform coaching centre Patna का जो बुक है उसी का हम सॉल्यूशन करवा रहे हैं। RRB NTPC 3200 plus question आपका 2 बैचेज चल रहा है, एक मॉर्निंग में 7:30 बजे और एक शाम में 5 बजे, जो अभी आप लोग हमसे जुड़ चुके हैं। तो जो लोग पहला क्लास नहीं किए हैं, प्लेलिस्ट हम बना दिए हैं ये Railway 3200 प्लस करके, आप वहां से जा करके देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं कि क्या है क्वेश्चन। एक एक क्वेश्चन करके देखिए, मात्र 10 क्वेश्चन ही सुबह में बता रहे हैं, शाम में भी 10 क्वेश्चन। अगर चाहे तो 10 क्वेश्चन को 10 मिनट में भी ख़त्म कर दिया जा सकता है, लेकिन आपका आधे घंटे से ज़्यादा का वीडियो इसलिए बन जाता है क्योंकि हम एक एक पॉइंट जिनको मैथ्स नहीं समझ में आता है उनके लिए यह वीडियो बनाते हैं, एकदम टू the point. मतलब एक क्वेश्चन को 2-3 तरीका से कैसे सोचा जाए, कैसे अच्छे से याद रखा जाए, एकदम ब्रेक कर कर के बताते हैं, कंसेप्ट सहित बताते हैं। इसीलिए वीडियो थोड़ा लंबा जाता है, नहीं तो क्वेश्चन तो 10 मिनट काफ़ी है वीडियो ख़त्म कर देना। तो ये वीडियो जानबूझ करके लंबा नहीं बनाया जा रहा है, बस आप लोग को समझाने के लिए। अगर आप लोग जल्दी समझ जा रहे हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कीजिए। नेक्स्ट टाइम से हम आधे घंटे में लगभग 20-25 क्वेश्चन करवाने का प्रयास करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं प्रश्न की ओर। आपका प्रश्न क्या है देखते हैं। 10 तक क्वेश्चन करवा दिए थे सुबह में, अभी 11 नंबर क्वेश्चन है, देखिए क्या बोल रहा है। अभी 11 नंबर क्वेश्चन है, मीना ने बैंक से 2,75,000 रुपये का कार लोन दिया। सॉरी, यहाँ मिस्टेक से लिखा हुआ है, कार लोन लिया होगा क्योंकि बैंक से तो लोन लिया जाता है ना। मीना ने बैंक से 2,75,000 रुपये का कार लोन लिया, यानी कार खरीदने के लिए उसने कितना लोन लिया मीना ने, 2,75,000 रुपये। तो जो लोन लिए वो क्या हो गया आपका प्रिंसिपल, मूलधन, तो वो आपका हो गया 2,75,000 रुपये इसने मीना ने लिया। उसने 8% की वार्षिक दर से ब्याज का भुगतान किया, यानी कि आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है कितना परसेंट है, 8% है रेट ऑफ इंटरेस्ट। और 3 वर्ष में भुगतान कर दिया, यानी कि उसने कितना टाइम के लिए, कितना पीरियड के लिए, 3 ईयर के लिए दिया। 2 लाख मीना ने कार खरीदने के लिए 2,75,000 रुपये 8 रुपये इंटरेस्ट से, परसेंट इंटरेस्ट 8 रुपये से कितना सालों के लिए लिया, 3 सालों के लिए लिया।
भुगतान करते समय उसने अपना पुराना स्कूटर तथा यानी कि उसने कितना पे किया, यानी कि 3 ईयर के बाद, यानी कि 3 साल के बाद, यानी कि प्रिंसिपल और प्लस जो इंटरेस्ट होगा सो, यानी कितना रुपया जो अमाउंट होगा, तो वो अमाउंट जो जमा करा, तो अमाउंट में क्या किया उसने 3,35,000 रुपया जमा किया और प्लस में अपना स्कूटर भी दे दिया। यानी कि ये प्रिंसिपल, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट, ये टाइम, तो 3 साल का साधारण ब्याज है, मतलब कुछ नहीं बोल रहा है, चक्रवृद्धि ब्याज अगर नहीं दिया हुआ है तो साधारण ब्याज के दर से मानते हैं। यानी कि आपका जो ये प्रिंसिपल और जो इंटरेस्ट है समय के अंत में एक साथ दिया जाता है, वही अमाउंट कहलाता है। तो अमाउंट जो हमारा हो जाएगा वो निकाल सकते हैं कि अमाउंट कितना होता है। सबसे पहले ये निकालते हैं हम। तो इसमें ये देखने वाली बात है कि अमाउंट हमारा जो ये निकलेगा उतना अमाउंट इसको देना पड़ता, लेकिन उसने क्या किया, उतना अमाउंट के बदले ये अमाउंट इतना दिया और स्कूटर दे दिया, यानी स्कूटर का कुछ कॉस्ट रहा होगा, तो स्कूटर का कितना दाम है ये बताइए। तो हम लोग पहले अमाउंट निकाल लेते हैं। ये प्रिंसिपल है आपका 2,75,000 रुपये। तो अमाउंट निकालने के लिए क्या करते हैं, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, यही करते हैं ना, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो प्रिंसिपल आपका कितना, ये तो दिया हुआ है कितना, 2,75,000 रुपया ये प्रिंसिपल दिया हुआ, प्लस आपका इंटरेस्ट 3 साल का कितना हुआ, तो ये 2,75,000 का ये 8% है 3 साल के लिए, तो परसेंट इंटरेस्ट बराबर आपका क्या हो जाएगा, रेट इंटू टाइम होता है, यानी कि रेट 8% टाइम 3 ईयर, यानी कि टोटल कितना परसेंट, 24% इंटरेस्ट, यानी कि परसेंट इंटरेस्ट 24, यानी इंटरेस्ट जो होगा इस पर, इस मूलधन पर 24% देंगे, तो इसका 24% यानी कि 24/100 इतना रुपया इंटरेस्ट लगेगा 3 साल का, यानी इस पर 24% इंटरेस्ट और ये प्लस में आपका ये जो 100% मूलधन है सो, यानी ये टोटल अमाउंट आपका आया। तो हम क्या करेंगे, इसका कैलकुलेशन करते हैं। ये 00 से ये 00 कटेगा, उसके बाद ये बच गया 2750 में 24 से गुना करना, ये नेक्स्ट आपका ये 2,75,000 रुपया ये प्रिंसिपल, ये तो आप दीजिएगा ही जो कर्ज लिए है, और ये 3 साल का जो इंटरेस्ट होगा सो, तो इंटरेस्ट इतना आ रहा है, मल्टीप्लाई कर देते हैं हम लोग, ये 0 का तो 0 लिख देते हैं क्योंकि 0 ही होगा, यानी 275 में किससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, 24 से। तो ये मल्टीप्लाई कीजिए, ये 4 4 5 20 का 0 कैरी 2, 7 चौक 28, 2 30, 30 और 10 40, 40 का 0 कैरी 4, 4 दूना 8, 8 4 12, 12, 12 और 14 26, 26 का 6 कैरी 2, 2 दूना 4 और 2 6, 66,000 रुपया, यानी कि 66,000 रुपया 3 साल का इंटरेस्ट हुआ। और ये यानी कि टोटल अमाउंट 3 साल के बाद कितना देना पड़ता, तो ये देना पड़ता उसको, ये टोटल ऐड कर दीजिए 0 0, ये दोनों को जोड़ दीजिए, तो जोड़ेंगे तो ये 00, ये 5 6 11 का 1 कैरी 1, 7 7 7 14 का 4 कैरी 1 2 1 3, यानी आपका जो टोटल अमाउंट आया 3,41,000 रुपया। यानी मीना को इतना देना पड़ता 3 साल के बाद, लेकिन उसने ये 3,41,000 के बदले क्या किया, उसने पे किया 3,35,000 रुपया और अपना स्कूटर दे दिया। तो स्कूटर का दाम अब निकाल लेंगे ना हम लोग कि कितना हुआ, क्योंकि 3,41,000 देना था तो उसमें से 3,35,000 दे दिया, तो उसने कितना दे दिया, 3,35,000 दे दिया, तो बचेगा कितना, तो हम लोग ये माइनस कर लेंगे। तो जो स्कूटर का जो प्राइस होगा वो आपका ये देना था 3 लाख टोटल 41,000 रुपया इतना देना था, लेकिन उसने मात्र दिया कितना, 3,35,000 रुपया दिया और प्लस में अपना स्कूटर दे दिया। तो स्कूटर का दाम क्या हो जाएगा, यानी कि ये दोनों का जो जोड़ होगा इसके बराबर होगा अमाउंट के बराबर, तो यानी इसमें से इसको घटा लेंगे तो आपका स्कूटर का प्राइस आ गया, यानी कि क्या हो गया, तो ये 3,35,000 घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा, 35 5 40 और 1 41, यानी कि 6,000 रुपया। यानी आपका स्कूटर का दाम कितना था, 6,000, तो ये 3,35,000 और 6,000 का स्कूटर दिया तो 3,41,000 रुपया, ये 3,41,000 चुकता हो गया, कोई दिक्कत। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आप लोग अगर वीडियो नहीं देखे हैं पीछे का क्वेश्चन का तो आप लोग ज़रूर प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। हम एक एक करके प्रत्येक प्रश्न को इसी तरह बनाते चलेंगे, एक भी क्वेश्चन छोड़ेंगे नहीं। और आप प्लेलिस्ट में जाकर के जो लोग नए हैं उन लोगों के लिए बता दूं, और वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में, क्योंकि हम एक एक पॉइंट कंसेप्चुअल से बना करके लेकर चल रहे हैं, आप लोग को प्रश्न बनवा रहे हैं, एक भी क्वेश्चन छोड़ेंगे नहीं। चलिए 12 नंबर प्रश्न आपका क्या बोल रहा है, एक टैंक दो नल, एक टैंक है उसमें दो नल एक्स तथा वाई क्रमशः 5 घंटे तथा 10 घंटे में भरा जा सकता है। एक टैंक है, उस टैंक को दो नल, यानी कि एक नल एक्स है, एक कोई टैंक है समझिए, इस टैंक में अगर एक्स नल है, एक नल है उसका नाम है एक्स, उसको अगर इसमें खोल दिया जाता है तो कितना घंटे में भर सकता है इसको, 5 घंटे में इसको भर सकता है।
और अगर एक वाई नल है, एक और नल है उसका नाम है वाई, अगर वाई को खोला जाता तो कितना घंटा में भर सकता था, 10 घंटा में भर सकता है। जबकि एक अन्य नल जेड टैंक को खाली कर सकता है, यानी कि एक नल है जो इसी में लगा हुआ है, इस टैंक में लगा हुआ है, इस नल का नाम है जेड। और एक ये नल मान लीजिए कि ये नल है, इस नल का नाम है एक्स, और एक और ये नल है ये वाई। यानी केवल इस नल को खोलते, केवल ये नल को, और ये टैंक ये अगर बंद रहता तो 5 घंटा में भर सकता था। अगर केवल वाई को खोला जाता, ये बंद रहता तो 10 घंटा। और अगर ये नल का नाम है जेड, अगर ये दोनों को बंद करके केवल इसको जो लीकेज हो रहा है, मतलब निकल रहा है, पानी निकलने वाला है, इसको अगर खोला जाता तो आपका ये खाली कर देता कितना देर में, 20 घंटा में। तो ये चूंकि खाली करने वाला है इसीलिए इसको गोल घेर देते हैं ताकि हमको सुविधा हो बनाने में। ये दोनों भरने वाला नल है और ये खाली करने वाला। तो ये नोटेशन हो गया हम लोग का एक तरह से। क्वेश्चन जब बनाएंगे तो जो खाली करने वाला नल होगा उसको गोल घेर दिए, यानी ये निगेटिव एनर्जी हो गया। यदि तीनों नल एक साथ खोल दिया जाए तो इस टैंक को कितने घंटों में भरा जा सकता है? तीनों नल को अगर खोल दिया जाए तो कितना घंटा में भरा जा सकता है? तो सबसे पहले तो इस तीनों का ये जो टाइम है, टाइम का हम लोग एलसीएम लेते हैं। तो ये टाइम का एलसीएम लेंगे 5, 10 और ये 20 का, तो आपका कितना आएगा टोटल ये 20, यानी ये 20 क्या आया, ये आपका टैंक का कैपेसिटी आ गया। इस टैंक का कैपेसिटी कितना का है, 20 का ये कैपेसिटी आता है। तो ये टैंक का कैपेसिटी इतना है, तो इस नल का क्षमता कितना हो गया, 5 से इसमें भाग दीजिए तो कितना आ गया 4। इस नल का क्षमता 10 से इसमें भाग दीजिए तो कितना आ जाएगा 2। इसमें भाग दीजिए तो इसका क्षमता कितना, एक चीज यहाँ ध्यान दीजिएगा 1 है लेकिन 1 नहीं -1 होगा, क्योंकि ये खाली करने वाला है ये नल, हम इसीलिए तो नोटेशन दे दिए थे। यानी कि ये जो जेड नल है तो 20 घंटा में क्या कर रहा है, इसको खाली कर दे रहा है। तो इस टंकी का कैपेसिटी 20, यानी कि कितना, इसका क्षमता कितना हो गया -1। तो बोला है कि तीनों एक साथ खोल दिया जाता तो कितना देर में भर जाएगा आपका ये नल। अगर तीनों नल एक साथ खोल दिया जाए तो कितने घंटों में भरा जा सकता है, यही क्वेश्चन। तो हम लोग क्या करेंगे, ये टैंक का कैपेसिटी टोटल 20 और बटे टोटल एफिशिएंसी, तीनों नल को खोल दिया गया तो इस नल का क्षमता 4, इस नल का क्षमता 2, 6 टोटल ताकत, यानी कि 6 के एफिशिएंसी से भर रहा है। और इस नल का क्षमता है कि खाली कर रहा है, इधर से दोनों भर भी रहा है, इधर से कुछ खाली भी होते जा रहा है, तो ये -1, तो 4 2 6 में से 1 गया तो कितना आ जाएगा, यानी कि ओवरऑल ये तीनों का एफिशिएंसी आपका 5 क्षमता, यानी कि 20 बट्टे कितना आ जाएगा आपका 5, यानी कि ये क्या हो जाएगा आपका 4 आवर, यानी कि 4 घंटा में क्या करेगा आपका टंकी को भर देगा। तो आपका ऑप्शन नंबर बी हो गया, 12 का बी। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आप लोग इसी तरह बनाते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इजी इजी क्वेश्चन है, ये सब क्वेश्चन में तो कुछ है ही नहीं, बस थोड़ा सा ध्यान दे करके पढ़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है जी, कितना नंबर था? 12 नंबर करा दिए, 13 नंबर। देखिए ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 13 नंबर। 13 नंबर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, अनिल ने 6 रुपये प्रति अंडे की दर से, अब देखिए इस क्वेश्चन को हम दो तरीका से सोच सकते हैं, बस ये सोचने का दायरा बढ़ाइए कि हम किस तरीका से सोच सकते हैं। इसमें हम लोग गलती क्या करते हैं, जो भी कभी कभी क्वेश्चन में जो पूरा डाटा दिया हुआ रहता है ना, पूरा का यूज करने लगते हैं, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है ना कि क्वेश्चन बस लंबा करने के लिए डाटा दे दिया जाता है और रियल में उसका उत्तर मतलब प्राप्त करने के लिए हमको उस पूरा डाटा का जरूरत ही नहीं होता है। जैसे देखिए अभी हम लोग दोनों तरीका से सोचते हैं क्या होता है। अनिल ने 6 रुपये प्रति अंडे की दर से 100 अंडा खरीदा, यानी कि 6 रुपये पर अंडा के दर से, 6 रुपये पर एक के दर से कितना अंडा खरीदा, 100 अंडा खरीदा, ठीक है। उसने 25 अंडे 10% के लाभ पर, 25 अंडा कितना प्रतिशत के लाभ पर, 10% के लाभ पर, 25 अंडा 25% के हानि पर, 25 अंडा ये माइनस में कर दिए चूंकि हानि पर है, 25% के हानि पर, और बचा हुआ 50 अंडा जो है, ये बचा हुआ 50 अंडा 20% के लाभ पर बेच रहा है, 20% के लाभ पर बेच रहा है, लाभ पर है इसीलिए इसको प्लस कर देते हैं, इसको भी कर देते हैं लाभ पर है, यानी कि ये प्लस 10% ये दिया हुआ है। बताए अनिल को कुल कितना प्रतिशत का लाभ या हानि हुआ। चलिए तो अब हम यहाँ अच्छा से समझते हैं इस क्वेश्चन को। बोल रहा है 6 रुपये पर अंडा के दर से 100 अंडा खरीदा गया, यानी कि 100 अंडा खरीदा गया तो कितना रुपया का खरीदा गया, 600 रुपया का। तो 600 रुपया का अंडा खरीदा गया, 100 अंडा, जिसमें से 25 अंडा इतना के लाभ पर, 25 अंडा इतना के हानि पर और 50 अंडा इतना प्रतिशत के लाभ पर बेचा गया। हम इसको क्या करेंगे, इस डाटा का कोई यूज ही नहीं है, ये नहीं भी देता ना तो हम क्वेश्चन को बना लेते। एलिगेशन एक मेथड होता है क्वेश्चन बनाने का, आप लोग शायद पढ़े होंगे। तो एलिगेशन मेथड का हम लोग यूज करेंगे।
तो एलिगेशन में रिवर्स ऑफ एलिगेशन, तो रिवर्स ऑफ एलिगेशन में क्या कहता है, ये 25 अंडा किस रेट से 10% के लाभ पर बेचा गया। 25 अंडा किस रेट से, 25 अंडा आपका बेचा गया 10, ये 25% के हानि पर बेचा गया। फिर 50 अंडा बेचा गया 20% के लाभ पर, 20% के लाभ पर बेचा गया। तो ओवरऑल बताइए कि ये पूरा सौदा में ओवरऑल कितना प्रतिशत का लाभ या हानि हुआ, यानी x% का। अगर प्लस में आएगा तो लाभ हुआ होगा, माइनस में आएगा तो हानि हुआ होगा। और ये अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, रेशियो निकाल लीजिए इसका, ये काट दीजिए, कटने वाला है तो ये आपका कितना हो जाएगा 25, तो ये 1 अनुपात, ये 1 अनुपात, ये 2, ये काट देंगे, कॉमन है, 25 से एक बार में, 25 से एक बार में, 25 से दो बार में कट गया। अब इसका काम खत्म। तो ये टोटल कितना हो गया, 1 1 2 और 2 4 यूनिट। ये टोटल हम कितना यूनिट निकालिए, 4 यूनिट। अब हम देखिए क्या करते हैं, ये मल्टीप्लाई कर दीजिए 10 में 1 से, तो ये 10, ये माइनस में है चूंकि तो साइन लेंगे, तो ये माइनस में कितना हो जाएगा, 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 25%, फिर ये प्लस में है तो प्लस 20 दूना 40% बराबर ये 4, इससे मल्टीप्लाई कीजिए तो 4x%। ये सब भी परसेंट में ही है, ये सब भी टोटल परसेंट में ही आएगा आपका। तो अब ये देखिए 40 और 10 50, 50 में से 25 गया तो कितना आएगा 25%, कितना आएगा 25 बराबर ये आपका हो जाएगा 4x% होगा। अब देखिए तो यहाँ 25% बराबर ये 4x%, तो अब ये x, तो ये 4 से इधर भाग दीजिए तो बोल सकते हैं 25/4 बराबर x, इतना ये परसेंट में, तो x% बराबर आपका कितना आ गया, ये 25 में 4 से भाग देंगे तो 6.25% प्लस में है, यानी कि उसको ओवरऑल कितना प्रतिशत का लाभ हुआ, तो 6.25% का लाभ हुआ ओवरऑल। तो ये हुआ किस मेथड से हम लोग बनाए, रिवर्स ऑफ एलिगेशन मेथड से। ये क्वेश्चन को बहुत ईजी हो गया, कुछ करना ही नहीं पड़ा। एक और तरीका ऐसे भी सोच सकते हैं, थोड़ा सा समझा देते हैं आपको, मिटाते हैं इसको। ये एक तो ये मेथड हो गया रिवर्स ऑफ एलिगेशन, ये बहुत ही इजी मेथड है। एक और तरीका हम क्या सोच सकते हैं, एक और तरीका आप ये सोच सकते हैं कि इसका यूज कर ले, ऐसे नहीं भी करें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसका यूज चाहे तो कर ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यूज करेंगे तो ये 6 रुपये पर अंडा, तो 100 अंडा का दाम आपका कितना हो जाएगा बोलिए, तो 100 अंडा खरीदे थे तो 100 एक का दाम कितना रुपया हो जाएगा, 300 रुपया हो जाएगा। तो 100 अंडा का दाम 300 रुपया। तो अब देखिए ये 25 अंडा का दाम कितना होगा आप बताइए। 25 अंडा का दाम देखिए 100 अंडा का दाम 300, तो 25 अंडा का दाम कितना हो जाएगा, इसमें भी 4 से भाग देंगे, 75 रुपया, 75 रुपया। फिर यहाँ 25 अंडा का दाम कितना होगा, 75 रुपया। फिर ये 50 100 अंडा का दाम है 300, तो 50 अंडा का दाम कितना रुपया हो जाएगा आपका, 150 रुपया, 150 रुपया। अब देखिए ये 10% के लाभ पर बेच रहा है, यानी 75 रुपया तो खरीदारी पर है ना ये, तो 10% के लाभ पर बेचेंगे तो इसमें क्या कर देंगे, 10% जोड़ देंगे, इसका 10%, तो इसका 10% कितना होगा 7.5, 10% मतलब एक अंक के बाद पॉइंट दे देंगे, तो इसमें 7.5 रुपया का फायदा होगा। ये 25% के हानि पर बेच रहा है, तो 25% के हानि पर मतलब इसमें से कितना रुपया घट जाएगा, 75 रुपया 25 अंडा का इसको खरीदारी पड़ा और बेच कितना में रहा है 25% के लॉस पर, तो 75 का 25% निकालेंगे तो ये 75 रुपया का हम लोग 25% निकालेंगे, यानी कि 25/100 इतना का घाटा होगा इस पर, तो ये 25 चौका कितना हो जाएगा आपका 100। फिर ये 75 कटेगा तो ये आपका कितना आ जाएगा, निकाल दीजिए 4 1 3 35, 4 8 चौक 32, यानी कि 18.75 आएगा। तो ये 18.75 रुपया इसमें से घट जाएगा, 18.75, यानी इसमें इतना का नुकसान हो जाएगा। फिर ये 20% के लाभ पर बेच रहा है 50 अंडा, तो 50 अंडा का खरीदारी आपका 150 रुपया, तो 20% इस पर लाभ होगा, तो 10% 15, तो 20% कितना हो जाएगा, दूना 30 रुपये, यानी कि ये ओवर, यानी अब इसका कैलकुलेशन कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि कितना का प्रॉफिट और कितना का लॉस हुआ। तो हम लोग अब यहाँ से क्या करेंगे, ये टोटल जोड़ लीजिए, तो ये तो टोटल आपका कितना 300 है, ये 150, ये 75 75 300 हो गया। अब ये कितना है 30, और ये इसमें एक चीज ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आपका जो रियल वैल्यू आएगा फिर हम लोग प्रतिशत में निकालेंगे, ठीक है। ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, हम वो जो बताए थे वो आसान था, लेकिन आपको जो सुविधा लगे बता देते हैं। कॉन्सेप्ट डेवलप के लिए जानना जरूरी है। आप लोग क्या करते हैं ना, यही आदत खराब होता है कि क्वेश्चन को एक ही तरीका से बनाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। नहीं, थोड़ा सा अगर सोचिए बहुत ही ईजी होता है। कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है ना तो आगे अगर कोई भी क्वेश्चन देगा तो आपसे जरूर बनेगा। तो इसमें क्या करेंगे, ये सबको जोड़ दीजिए, ये तो आपका 300 आ जाएगा इधर वाला, और ये प्लस ये 30, ये 30 हो जाएगा और ये 7 37, ये आप यहाँ से ही डायरेक्ट कर देते हैं, छोड़िए। ये 18 रुपया 75 पैसा है तो ये 19 हो जाएगा 25 पैसा, तो 19 11, 11 रुपया 25 पैसा यहाँ घटेगा तो 11 रुपया 25 पैसा, 11 और 7 18 रुपया 75 पैसा, तो ये प्लस में 18 रुपया आपका 75 पैसा बचा। तो ये आपका टोटल ये 300 है, 18 रुपया 75 पैसा, यानी कि ये बोल सकते हैं ये टोटल आपका, ये मिटा दीजिए, ये आपका आ गया टोटल 318 रुपया 75 पैसा, यानी इतना में बेचे हम लोग टोटल 100 अंडा को, इतना में बेचे और 100 अंडा को खरीदे थे इतना में, तो लाभ कितना का हो गया, तो ये निकालेंगे 318.75 बाई 300 इंटू 100, यही तो करना है। 00 से 00, 3 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, कुछ है क्या, सॉरी 3 से भाग दे दीजिए, तो 3 से भाग दे देंगे तो ये कितना बार में लगेगा, एक बार में लगेगा ये 3। अच्छा आपसे क्या पूछ रहा है, केवल प्रॉफिट पूछ रहा है ना, कितना प्रतिशत का, सॉरी एक मिनट, केवल प्रॉफिट पूछ रहा है कि कितना प्रतिशत का लाभ या हानि हुआ, तो इसका तो जरूरत भी नहीं है, इसका जरूरत भी नहीं है, इसको छोड़ दीजिए, इसका जरूरत भी नहीं है ये ऐड करने का, ये तो डायरेक्ट हो जाएगा, ये तो डायरेक्ट 18 रुपया 75 पैसा ये डायरेक्ट आ जाएगा। तो ये आपका 3 से कटेगा कितना बार में, ये आपका 6 बार में, और ये 75 25 या 75, यानी इतना परसेंट, यानी ये तो जरूरत ही नहीं है, मतलब इस पर 10% का लाभ हुआ, इस पर 25% का हानि हुआ, इस पर 20% का लाभ, कोई दिक्कत तो बोलिए, ऐसे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये 18 रुपया 75 पैसा केवल प्रॉफिट पूछ रहा है इसमें। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 14 नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है आपका। आप लोग को अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम चैनल का, आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको दिया जाएगा। अगर आप लोग के पास नहीं है तो अगर बुक है रुक्मिणी पब्लिकेशन का तो अच्छा बात है। चलिए आपका क्वेश्चन है नेक्स्ट 14 नंबर। 14 नंबर क्या बोल रहा है, एक कंपनी में 10 कर्मचारी को प्रति कर्मचारी 36,200 रुपया और 15 कर्मचारी को प्रति कर्मचारी 35,550 रुपया वेतन मिलता है।
प्रत्येक कर्मचारी का औसत वेतन बताइए। ये तो बहुत सिंपल है। देखिए 10 कर्मचारी को कितना रुपया मिलता है, मतलब एक कंपनी में 10 कर्मचारी है, उसमें से प्रत्येक कर्मचारी को कितना मिल रहा है 36,200 रुपया। तो ये गुना हो जाएगा 36,200 रुपया एक कर्मचारी को, तो 10 कर्मचारी को कितना मिला ये टोटल प्लस, और 15 कर्मचारी है उसका अलग सैलरी है, उसमें से प्रत्येक को कितना मिल रहा है, प्रत्येक कर्मचारी को मिल रहा है 33,550 रुपया एक को मिल रहा है 33,550 रुपया एक कर्मचारी को, तो 15 कर्मचारी को कितना, तो टोटल इतना रुपया, यानी कि टोटल आपका ये हो गया सैलरी। अब टोटल का एवरेज पूछ रहा है सभी का औसत, तो टोटल कितना हो गया कर्मचारी, 10 और 15 25 कर्मचारी हो गया। कुछ है क्या? अब तो बस कैलकुलेशन है, तो कैलकुलेशन नहीं कर सकते हैं क्या? चलिए कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। देखिए हम लोग कैसे कैलकुलेशन इजी करते हैं। यहाँ से क्या कॉमन लिया जा सकता है, 10 है यहाँ 15 है, 5 कॉमन लिया जा सकता है, तो 5 कॉमन लेंगे, आपको यहीं पे हम काट देते हैं, लेकिन आपको स्टेप बता रहे हैं समझने के लिए। 5 कॉमन लेंगे तो ये बचेगा 2 गुणा 36,200 प्लस ये 5 कॉमन इसमें से भी लेंगे तो कितना हो जाएगा 3 इंटू 33,550 और ये बटे आपका 25, ये 5 से कटेगा कितना बार में, 5 बार में। नेक्स्ट आपका क्या होगा, अब ये 2 से मल्टीप्लाई होगा तो 2 से होगा तो ये कितना हो जाएगा 36 72 400 प्लस ये 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0 5 3 15 1 15 1 16 1 3 3 9 1 10 0 कैरी 1 3 3 9 1 10 इतना रुपया बटे ये 5 ये आ गया। अब ये सबको जोड़ दीजिए क्या आ रहा है, तो ये आएगा आपका 0, ये जोड़ देंगे दोनों को 0 5, उसके बाद 6 4 10 1 और ये 1 और ये 2 3 और ये 7 और ये 1, इतना बटे 5। 5 से भाग देने का मतलब 2 से क्या कर देंगे हम लोग, मल्टीप्लाई कर देंगे। ये एक ट्रिक है, हम लोग पीछे बताए हुए हैं, आप लोग को पढ़ाए हुए हैं। तो 5 से भाग देने का मतलब 2 से मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये क्या हो जाएगा, ये 6 0 सॉरी ये 5 10 आ जाएगा 310, ये 17 दूना 34 610 ये आ जाएगा ना। ये आपका हो जाएगा 0, ये 1 0, ये 0 2 से मल्टीप्लाई करना है, ये 0, ये 5 दूना 10 का 0 कैरी 1 1 6 7 दूना 14 2 1 2 1 3 आ गया। अब 5 से चूंकि भाग दिए तो अब क्या करेंगे, एक अंक इधर पॉइंट आएगा, यानी कि ये पॉइंट कहाँ जाएगा, यहाँ पे आएगा। कोई दिक्कत तो बोलिए।
कोई दिक्कत नहीं, एक अंक के बदले वो पॉइंट रखते हैं, एक अंक इधर आएंगे तो आपका कितना हो गया 34,610 रुपया, यानी ऑप्शन नंबर आपका कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, 14 का ऑप्शन नंबर बी। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हम लोग ये कैलकुलेशन करने का थोड़ा सा सोचिएगा, ये कैलकुलेशन है कुछ है नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये सब बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन है, ये सब पूछा गया क्वेश्चन है आपका। ये सब हम प्रीवियस ईयर RRB NTPC stage 1 28/3/2016 का जो फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम हुआ था उसका क्वेश्चन हम ये आप लोग को एक्सप्लेन करवा रहे हैं टोटल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 15 नंबर। 15 नंबर देखते हैं, राज ने अपने 4 विषयों में कितना कितना नंबर लाया है, 67, 69, 78 तथा 88 अंक प्राप्त किए। उसे अपने पांचवें विषय में कितना अंक प्राप्त करना चाहिए, पांचवा विषय में कितना अंक प्राप्त करना चाहिए, एक अंक मान लीजिए, कितने पांचवें विषय में कितने अंक प्राप्त करना चाहिए ताकि उसके औसत अंकों का योग 80 हो जाए। तो यानी कि ये पांचों सब्जेक्ट चार विषय का दिया हुआ है, पांचवा हम मान लिए तो पांचों का औसत कितना हो जाएगा, तो ये पांचों को जोड़ देंगे और बट्टे 5 से भाग दे देंगे, तो ये पांचों का औसत हमको दिया गया है क्वेश्चन में कि औसत अंक कितना हो जाए, 80 हो जाए। तो हो गया सिंपल। तो अब क्या करेंगे, अब कैलकुलेशन ही तो है, कुछ है नहीं, ये 8 25 40 उधर 400 आ जाएगा, तो ये आपका कितना आ जाएगा टोटल जोड़ दीजिए 70, ये हो जाएगा आपका 69। चलिए जोड़ ही दे, क्या दिक्कत है, ये 8 8 दूना 16, ये 9 8 8 चौका 32, 32 का 2 कैरी 3, 7 3 10, 10 और 8 18, 18 और 6 24, 24 और 6 30, यानी कि ये आपका 30 आ गया बराबर, सॉरी 30 यहाँ तक का प्लस एक्स बराबर, ये 5 उधर मल्टीप्लाई होगा तो 8 25 40, ये 400, तो ये आपका x बराबर ये 300 उधर घटेगा तो आप 302 घटेगा तो कितना आ जाएगा आपका 98, यानी कि आपका पांचवा विषय में कितना नंबर होना चाहिए था 98। जी हाँ, स्कोर बहुत अच्छा है, 98 कम नहीं है, 98% एक सब्जेक्ट में। चलिए option number D, next question की ओर चलते हैं। देखिए इसमें अभी जो अब एक दो क्वेश्चन होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आप लोग देखिएगा इंटरेस्ट लेकर समझिए कैसे हम लोग एकदम चुटकी बजा करके क्वेश्चन को खत्म करते हैं। एकदम कंसेप्ट देंगे आपको, कंसेप्ट के साथ।
16 नंबर क्वेश्चन आपका क्या बोल रहा है, एक यात्री ने बस में यात्रा करते हुए पाया कि 35 विद्युत खंभे 1 मिनट में पार कर लिए। यानी एक यात्री है जो बस से सफर कर रहा है, 1 मिनट में वो देखा कि 35 खंभा पार कर गया। यानी जैसे ऐसे 1 2 3 4 5 ऐसे करके कितना खंभा है, 35 खंभा है। वो कितना टाइम में पार कर जाता है, 1 मिनट में। तथा दो खंभों के बीच का दूरी कितना है, 50 मीटर। तो बस का स्पीड बताइए। तो अब बताइए बस का स्पीड बताने के लिए, तो हमारा स्पीड, बस का स्पीड बताने के लिए फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस बटे टाइम, यही तो होता है। और टाइम हमको दे दिया है कितना, कि 1 मिनट में पार कर रहा है, कितना देर में, 1 मिनट में। टाइम आपको दे दिया है, टाइम बोल दिया है कि 35 खंभा को कितना देर में पार कर रहा है, 1 मिनट में पार कर रहा है। तो अगर डिस्टेंस मालूम हो जाए कि कितना दूरी तय किया था, कितना दूरी, तब तो हम स्पीड निकाल सकते हैं आराम से। तो कितना दूरी तय किया, तो बोल रहा है कि दो खंभा के बीच का दूरी कितना है, कितना है, दो खंभा के बीच का दूरी 50 मीटर है, दो खंभा के बीच का दूरी 50 मीटर है। तो अब बताइए 35 खंभा है, अब समझिए ये मेन क्वेश्चन में क्या पकड़ना है, यहाँ समझिएगा। जैसे ये दो खंभा, तो गैप कितना का हुआ, एक गैप हुआ। 3 खंभा, तो गैप कितना का हुआ, 2 गैप हुआ। 4 खंभा, गैप कितना हुआ, 3, यानी जितना खंभा उससे एक कम गैप होगा। आप खुद सोचिए ना, ये दो खंभा है तो गैप कितना का हुआ, एक का एक गैप हुआ। फिर 3 खंभा है तो कितना का गैप हुआ, 1 और 1 2। अगर 4 खंभा है तो कितना गैप हुआ, 1 2 3, यानी जितना खंभा उससे एक कम गैप। तो यहाँ 35 खंभा है टोटल, तो गैप कितना होगा, 34, 34 गैप होगा। क्वेश्चन में यही पकड़ना था। तो 34 गैप हुआ और एक गैप का डिस्टेंस दे दिया है 50 मीटर, तो टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा कवर, तो टोटल डिस्टेंस जो होगा, टोटल डिस्टेंस जो होगा ये आपका 50 गुने 34, ये होगा टोटल डिस्टेंस। मेन यही पकड़ना था। हो तो गया, आप कुछ करना है क्या, आप खुद बना लीजिएगा। तो 50 गुने 34 ये आपका ये मीटर में आएगा, ये मीटर, क्योंकि ये 50 मीटर है। तो अब चलिए कर लेते हैं हम। तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये 0 5 चौका 20, 2 5 दिया 15 2 17, यानी कि 1700 मीटर डिस्टेंस, 1700 मीटर, टाइम 1 मिनट। अब बताइए, अब इसमें देखने वाली ये बात है कि हम लोग या तो जब स्पीड लिखते हैं या तो मीटर पर सेकेंड में लिखते हैं या किलोमीटर पर आवर में, यही दो चीज में तो लिखते हैं। तो चूंकि ये मीटर में है डिस्टेंस, ये मीटर में दिया हुआ है, लेकिन ये टाइम सेकेंड में नहीं दिया हुआ है, तो सेकेंड में हम लोग इसको कितना लिखेंगे, 60 सेकेंड। इसको कितना लिखेंगे, 60 सेकेंड लिखेंगे। तो आपका हो जाएगा ये 1700 और बटे 60 सेकेंड आएगा। आपका जो ऑप्शन दिया हुआ है किसमें दिया हुआ है, किलोमीटर पर आवर में। तो ये तो अभी किस में लिख दिया हम लोग, ये मीटर और ये सेकेंड, यानी मीटर पर सेकेंड में हम लोग ये बना दिए, लेकिन हमको उत्तर निकालना है किलोमीटर पर आवर में। तो मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर आवर में जाने के लिए 18/5 से गुना किया जाता है। कितना से, 18/5। तो इसमें 18/5 से मल्टीप्लाई करेंगे, बन जाएगा। तो ये 0 से 0 कटेगा, ये 6 से कटेगा 3 बार में। अब ये देखिए, ये फिर 5 से कटेगा, ये 1 0 कितना बार में, 2 बार में, तो ये 3 दूना 6 कितना आ जाएगा, 3 दूना 6 और ये 17, तो 17 6 कितना आ जाएगा आपका, निकाल दीजिए 102। कोई दिक्कत तो बोलिए, कोई दिक्कत? तो आपका 102 kilometre per hour, kilometre per hour आपका ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर 16 का बी। चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे। आप लोग प्लीज कृपया करके वीडियो को भगा भगा करके नहीं देखिएगा, थोड़ा टाइम दीजिए, क्योंकि हम जानबूझ करके आपको थोड़ा स्लो में पढ़ा रहे हैं ताकि हर वो बच्चा को समझ में आए जो मैथ्स से उम्मीद खो दिए हैं कि हम मैथ्स नहीं सीख सकते। क्योंकि railway में क्या होता है, जो अधिकतर railway के स्टूडेंट होते हैं वो जीके जीएस पूरा एकदम रट लिए हुए रहते हैं, पूरा एकदम लूसेंट दे दीजिए, कोई भी बुक दे दीजिए एकदम गर्दा उड़ा देंगे, एक एक पॉइंट याद है मुंह पर। तो अक्सर देखा जाता है क्या कि जिनका जीके जीएस अच्छा है उनका मैथ्स बहुत ही वीक रहता है। तो रहने का तो एक वजह है कि वो जीके जीएस पर ध्यान दे रहे हैं, दूसरा वजह ये भी है कि सब लोग डरा देते हैं कि तुम्हारा जीके जीएस अच्छा है ना, तुमसे नहीं होगा मैथ्स। लेकिन ऐसा नहीं है, जिसने उम्मीद खो दिया है उसी के लिए यह वीडियो है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 17 नंबर। अमन और अजय एक दीवार को क्रमशः 9 और 12 दिनों में पूरा कर सकते हैं। यानी अमन है, अमन एक दीवार को कितना दिन में बना सकते हैं, 12 डेज में। और फिर बोल रहा है अजय, अजय जो है 12 दिन में पूरा कर सकते हैं, एक दीवार को बना सकते हैं। यदि वे दोनों मिलकर कार्य करें तो कितने कितने दिनों में। ये बहुत सिंपल है। अभी पीछे नल वाला बना है, टंकी भरने वाला, उसी टाइप का है। मतलब ये इतना दिन में कर सकते हैं, ये इतना दिन में, उसमें टंकी था कि इतना देर में टंकी पानी भर सकता है, इतना देर में भर सकता है, इतना देर में खाली कर सकता है। यहाँ पे क्या है, अमन किसी दीवार को अकेले करे तो 9 दिन में कर सकता है, दीवार को बनाए तो, जो जोड़ता है राजमिस्त्री। और अजय अगर किसी उसी दीवार को अगर जोड़े तो 12 दिन में जोड़ सकता है, यानी कि इसका ताकत कम है, इसके पास ताकत ज़्यादा है, तभी तो कम समय में कर ले रहा है। तो अब इसका एलसीएम लेंगे, यानी टोटल वर्क निकालेंगे, तो एलसीएम लेंगे वही टोटल वर्क होगा। तो ये 36, ये आपका टोटल वर्क, तो टोटल वर्क 36, तो 36 काम को 9 दिन में करेगा तो अमन का ताकत कितना हो गया 4, और अजय 36 काम को 12 दिन में कर रहा है तो इसका ताकत कितना हो जाएगा 3। देखिए अमन का ताकत ज़्यादा है, 4 है, इससे ज़्यादा है तभी तो कम समय में कर रहा है, और अजय के पास इससे कम ताकत है, इसीलिए इसको ज़्यादा समय लग रहा है। तो दोनों मिल करके इसी काम को करें, तो दोनों मिल करके यानी कि ये अमन प्लस अजय अगर दोनों मिल करके इस काम को करें, किस काम को, यही काम को, ये टोटल 36 काम को, तो कितना दिन में खत्म होगा, तो ये 4 3 प्लस 7 दोनों का तो ताकत जुट जाएगा, तो 36/7, यानी कि पूर्णांक में दिया हुआ है ऑप्शन, तो 5.1/7 डेज, इतना डेज। बोलिए कोई दिक्कत, तो ऑप्शन नंबर आपका आ गया 1। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 18 नंबर, 18 नंबर देखते हैं। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है 18 नंबर, क्योंकि 18 नंबर क्वेश्चन ये सब लोग लिख करके बनाने लगते हैं। क्या करते हैं, सब लोग प्रश्न को लिख करके बनाने लगते हैं, लेकिन नहीं, आज हम आपको याद रखने का तरीका सिखाएंगे। अभाज्य संख्या होती है 50 से, बोल रहा है 50 से 100 तक कितनी अभाज्य संख्या होती है। अभाज्य संख्या आप लोग समझ रहे होंगे प्राइम नंबर। अभाज्य संख्या इंग्लिश में बोलते हैं प्राइम नंबर। किसको बोलते हैं, जिसका केवल और केवल 2 फैक्टर हो। अब देखिए ये तो आप ऐसे रट लीजिएगा कि 1 से लेकर के 50 तक कितना प्राइम नंबर होता है, 15। कितना होता है 15। और 50 से लेकर के 100 तक कितना प्राइम नंबर होता है, 10, यानी 1 से 100 तक टोटल कितना प्राइम नंबर हो जाएगा 25, 1 से 100 तक का ये रख लीजिएगा तो आपका 50 से 100 तक का 10, ऐसे ये याद रहेगा। लेकिन और ब्रेक क्या कर सकते हैं सो देखिए, अगर पूछेगा कोई कौन कौन प्राइम नंबर है वो तो तेजी से आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 2 3 5 7 11 13 17 19 23 ऐसे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 29 हो गया, 31 हो गया, 37 हो गया, मतलब पूरा सब लिख सकते हैं। लेकिन देखिए हम एक एक करके कैसे अभी सीखते हैं, एक क्वेश्चन से ना हम लोग उसमें क्वेश्चन निकालेंगे, आपको सिखाएंगे। जैसे देखिए कोई बोलेगा 1 से 10 तक कितना प्राइम नंबर, फिर बोलेगा 10 से 20 तक कितना प्राइम नंबर, 20 से 30 तक कितना प्राइम नंबर, 30 से 40 तक कितना प्राइम नंबर। हम लोग टोटल निकालेंगे। बस एक फॉर्मेट है, रट लीजिए। वो फॉर्मेट क्या है देखिए, बस ये बहुत अच्छा है फॉर्मेट। क्या रखना है कुछ नहीं, देखिए 4 4 क्या बोले, 2 बार 4 4, फिर 2 2 2 2, फिर 3, बस हो गया। इतना याद रहेगा ना, 4 4 2 2 3, 4 4 2 बार 4 2 बार 2 और 3, याद हुआ? सोचिए 4 4 2 2 3। अब देखिए हम क्या करेंगे, ये आपका आ गया 1 से लेकर 50 तक का टोटल प्राइम नंबर। ये 1 से 10 तक 4 प्राइम नंबर है, 1 से 10 तक, ये 10 से 20 तक 4 प्राइम नंबर, 20 से 30 तक 2 प्राइम नंबर, 30 से 40 तक 2 प्राइम नंबर और 40 से 50 तक 3 प्राइम नंबर। देखिए टोटल 15 है, 4 4 8 2 10 2 12 3 15, टोटल 15 प्राइम नंबर। देख लीजिए 1 से 10 तक का ये संख्या बता रहा है, 1 से 10 तक 4 प्राइम नंबर, तो 1 से 10 तक 4 प्राइम नंबर कौन कौन होगा देखिए दिखा देते हैं, 2 3 5 7, ये 1 से 10 तक का हो गया। फिर 10 से 20 तक का 4 प्राइम नंबर, तो कितना हो जाएगा 11 13 17 19, देखिए 4 प्राइम नंबर। फिर 2 प्राइम नंबर, मतलब कि अब जोड़ना नहीं पड़ेगा कि अच्छा कौन कौन होगा, अब तो जान ही रहे हैं कि चूंकि 20 से 30 तक में 2 ही प्राइम नंबर होता है, तो ज़्यादा सोचने का जरूरत नहीं है। तो हम लोग बता देंगे कि 23 और 29, ज़्यादा सोचने का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो ये 10 तक, 20 तक, 30 तक, अब 40 तक, यानी कि 30 से 40 तक में भी 2 प्राइम नंबर, तो हम लोग जान रहे हैं, इसीलिए बहुत तेजी से बना दीजिएगा। तो एक हो जाएगा आपका 31 और एक हो जाएगा 37, आ गया। 10 तक, 20 तक, 30 तक, ये 30 से 40 तक, अब 40 से 50 तक में 3 होता है, तो गलती होने का बात ही नहीं। तो 3 कौन कौन हो जाएगा, 40 से 50 तक है तो ये 41 हो जाएगा, फिर 43 हो जाएगा, फिर 47 हो जाएगा, ये 3 आ गया। देख लीजिए, यानी कि ये टोटल 15 प्राइम नंबर। ये याद करने का तरीका हुआ। अब इसके आगे वाला भी कैसे अब याद रखेंगे, ये तो 1 से 50 तक का हुआ, 4 4 2 2 3, अब कुछ नहीं करना है। अब जो नेक्स्ट वाला होगा ये तो समझ गए, बहुत ही इंपॉर्टेंट, 4 4 2 2 3। और 50 से 100 तक वाला में कुछ नहीं करना है, यहाँ से लेना है, ये सेम रहेगा, 2 2 2 2 3 2 2 3, ये 4 4 छोड़ देना है क्योंकि 4 4 बस 20 तक में, ये 2 2 3 और इसके उल्टा आप चल जाइए, 3 के बाद क्या होगा 2, 2 के बाद क्या होगा 1। देख लीजिए, तो ये जो आपका आया ये आ गया आपका 50 से 100 तक का, यानी कि ये 50 से 60 तक का 2 प्राइम नंबर, 60 से 70 तक 2 प्राइम नंबर, 70 से 80 के बीच में 3 प्राइम नंबर, और ये 80 से 90 के बीच में 2 प्राइम नंबर, और ये 90 से 100 के बीच में 1 प्राइम नंबर। कोई दिक्कत हो गया? चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यानी ये याद करने का तरीका हो गया, हम लोग इसी में बहुत सारा बता दिए। क्या है एक बार फिर से बता दे, क्या सोचिए याद होगा या नहीं। देखिए एक बार, बहुत अच्छा तरीका है, बस ये याद हो गया, 4 4 2 2 3, ये क्या आ गया 1 से 50 तक का प्राइम नंबर, 1 से 10 तक का, 10 से 20 तक 4 प्राइम नंबर, 20 से 30 तक 2 प्राइम नंबर, 30 से 40 तक 2 प्राइम नंबर, और 40 से 50 तक, ये जोड़ लीजिए, यानी कि 1 से 50 तक 15 प्राइम नंबर। फिर अब 50 से 100 वाला में जाइए तो ये दोनों को छोड़ दीजिए, 2 2 3, उल्ट रिवर्स चले जाइए, 3 के बाद क्या आता है 2 1, ये आ गया आपका क्या 50 से 100 तक का, ये 50 से 60, 60 से 70, 70 से 80, 80 से 90, 90 से 100, ये संख्या है कि ये 50 से 60 के बीच में 2 ही प्राइम नंबर होगा। तो आपको पहले से मालूम रहेगा कि 2 ही होगा, तो और खोजने का जरूरत नहीं है कि किससे भाग लगे। तो 1 से 50 तक 15 प्राइम नंबर, ये 50 से 100 तक 10 प्राइम नंबर, टोटल 1 से 100 तक 25 प्राइम नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 19 नंबर। 19 नंबर क्या कर रहा है, दो संख्याओं का गुणनफल दिया गया है, दो संख्याओं का गुणनफल 35,828 है। दो संख्याओं का गुणनफल 35,000, तो मान लेते हैं एक संख्या ए और दूसरा संख्या बी, तो दोनों का गुणनफल कितना दे दिया 35,828 दे दिया। तथा HCF HCF कितना दे दिया है, HCF दे दिया है 26। तो उनका LCM ज्ञात कीजिए, LCM पूछा जा रहा है। तो ये तो सिंपल है, आप लोग पढ़े भी होंगे। LCM बराबर क्या होता है, देखिए ना, ये ऐसे होता है, LCM into HCF बराबर क्या होता है, दोनों संख्याओं का गुणनफल होता है, यही ना होता है दोनों संख्याओं का। तो हम उससे क्या पूछ रहा है, LCM। तो LCM बराबर ये हो जाएगा आपका, ये भागा में आ जाएगा दोनों संख्याओं का गुणनफल बटे HCF। तो ये क्या है आपका 35,828 बटे HCF कितना है 26, यही तो है, कुछ है क्या। तो यही आपका कैलकुलेशन कर दीजिए, आपका LCM आ जाएगा। या आप ऐसे भी ये स्क्वायर 26 का स्क्वायर घटाना था, उतना नहीं कीजिए, आप यही स्टेप समझिए, ज़्यादा अच्छा है। तो 2 से तो काटना इजी है ना आप लोग के लिए, तो ये 13, तो 2 से कट के ये कितना आ जाएगा आपका, भाग दे दीजिए, तो ये 2 1 7 दूना 14 1 15 18 9 18 1 4, ये आ गया 17,941 में कितना से भाग देना है 13 से, 17,914 में कितना से 13 से, तो 13 से भाग देंगे तो कितना आएगा आपका, ऊपर लिखते हैं यहाँ पे, यहाँ लिख देते, 13 से भाग देंगे तो एक बार में लगेगा 13 4 49, 13 तिया 39, 10 1 यानी 101, तो 13 13 7 91, 9 1 10, 13 8 104 यानी 1378 आपका क्या आ गया LCM। LCM आपका आ गया 1378, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा है आपका, ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, 20 नंबर आपका क्या कह रहा है question, A square minus B square भागा A square minus B square भागे ए प्लस बी बराबर दिया है 25, कितना दिया है 25, तो ए माइनस बी बताइए, तो ए माइनस बी बराबर क्या है, ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन दे दिया। तो अब देखिए A square minus B square को बोल सकते हैं A plus B into A minus B बोल सकते हैं, और ये टोटल के भागा में है ए प्लस बी।
ये क्वेश्चन है ना, a square minus b square भागा ए प्लस बी बराबर 25, तो a minus b, हाँ सही है। तो इतना बराबर ये 25, ये तो दिया हुआ है, इतना को ये लिख सकते हैं, ए प्लस बी से ए प्लस बी कटेगा तो आपका बचेगा ए माइनस बी, वही तो पूछ रहा था, ए माइनस बी बराबर 50, ऑप्शन 25, ऑप्शन नंबर आपका सी उत्तर है। चलिए आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में कल सुबह मॉर्निंग में 7:30 बजे, यानी आपका दो क्लास चल रहा है, एक मॉर्निंग में सुबह 7:30 बजे और एक इवनिंग में शाम में 5 बजे चल रहा है। तो आपको बता दें कि कल क्या होगा पढ़ाई, कल इसी के आगे चलेगा रुक्मिणी पब्लिकेशन का, आप लोग बुक ले लीजिएगा, बता देते हैं आप लोग, आपका चलेगा। अच्छा वही है सेकेंड शिफ्ट वाला चलेगा। अभी जो क्वेश्चन चल रहा था ये 28/3/2016 का जो है RRB NTPC stage 1 का जो क्वेश्चन है, ये फर्स्ट शिफ्ट वाला आज खत्म हो गया। कल मॉर्निंग में क्या चलेगा, सेकेंड शिफ्ट वाला चलेगा। तो आपका दो बैचेज चल रहा है, ये प्लेटफॉर्म का है वॉल्यूम 1 रुक्मिणी पब्लिकेशन का, हम लोग ये टोटल बुक पढ़ा रहे हैं, एक एक क्वेश्चन डील करवा रहे हैं। चलिए ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।